हेलो ब्रिलियंट्स, अभी हम कर रहे हैं 7th Class के लिए ये ट्राई दी है पेज नंबर 206 के ऊपर ये करने जा रहे हैं। इस ट्राई दीज में क्या है देखिए, experiment with several such shapes and cutouts. आपको ऐसी शेप्स, ऐसी शेप्स, कैसी शेप्स, ये आपको ऊपर दे रखी है कि पहले एक रेक्टेंगल था, ठीक है, रेक्टेंगल का एक एरिया हुआ लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, लेकिन फिर उसके बाद ये एक कटआउट काटा गया जिसकी वजह से इसकी जो फिगर थी वो ऐसी हो गई। और इसके बाद इसका जो Perimeter है वो तो बढ़ा। Perimeter कैसे बढ़ा, पहले सिर्फ ये वाली लेंथ जो है यहाँ की बजाय यहाँ पर थी, लेकिन अब ये वाली और ये वाली ये दो लेंथ और बढ़ गई, तो इसकी लेंथ तो टोटल जो इसकी बाउंड्री है वो तो बढ़ गई ना, ये दो लेंथ बढ़ गई क्योंकि ये तो ऊपर सरका के, के ऊपर यहाँ पर फिट कर दें हम, ये दो और बढ़ गई तो Perimeter बढ़ गया, लेकिन इसका जो एरिया है वो घट गया। कितना एरिया घट गया, इतना एरिया जितना ये एक स्क्वायर दिखाई दे रहा है इतना एरिया घट गया। तो आपने देखा कि जब Perimeter बढ़ता है, इतनी लेंथ इसकी जैसे बढ़ गई, तो ये भी हो सकता है कि उसका जो एरिया है वो घट रहा हो, और इसका उल्टा भी हो सकता है कि जैसे Perimeter क्या हो रहा है, बढ़ रहा हो, उल्टा नहीं तो चलो बढ़ रहा हो तो साथ में इसका एरिया भी बढ़ रहा हो, राइट। तो इस टाइप की जो सिचुएशन है हम नीचे देखेंगे भी कि जैसे यहाँ एग्जांपल देना है आपको, Perimeter बढ़ रहा हो तो एरिया भी बढ़ेगा, ये सिचुएशन है। और अगर एरिया तो बढ़ नहीं रहा, इंक्रीज नहीं हो रहा, लेकिन Perimeter इंक्रीज हो रहा है, राइट, यानी कि एरिया उसमें घट रहा होता है। तो ये सिचुएशंस हम इसमें देखेंगे। तो ऐसी ही शेप्स आपको बनानी है अलग-अलग, जैसे ये देखिए 1 2 और ये 3। इस केस में तो और भी ज़्यादा क्या है, Perimeter तो बढ़ गया, कितना बढ़ गया, ये वाली जो चीज़ है हम यहाँ फिट कर सकते हैं, ये वाली लेंथ और ये वाली लेंथ, और इसमें ये वाली लेंथ और ये वाली लेंथ, ये बढ़ी है, तो Perimeter इसका बढ़ गया ना, बाउंड्री इसकी बढ़ गई। लेकिन एरिया यहाँ पर एक स्क्वायर यूनिट है वो कट हो गया, और यहाँ पे दो स्क्वायर यूनिट है वो कट हो गया, तो एरिया घट रहा है, ठीक है। तो ऐसे ही एक्सपेरिमेंट आपको करने हैं अलग-अलग शेप्स के साथ। You might find it useful to draw these shapes on squared sheets. आपको ये बेनिफिशियल होगा अगर आप ये एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, स्क्वायर शीट के ऊपर करें तो ज़्यादा अच्छे से। और फिर आपको क्या करना है, उनका एरिया कंप्यूट करना है, साथ में उसका Perimeter भी कंप्यूट करना है। तो इसके लिए मैंने ये प्रिंट आउट निकाला है, इस पर हम ये करते हैं, अलग अलग शेप बनाते हैं और फिर उनका एरिया और Perimeter हम चेक करेंगे। ओके, तो यहाँ पर ये स्क्वायर पेपर है, आप भी ऐसे ही स्क्वायर पेपर ले सकते हैं। जो मैथ की नोटबुक होती है छोटे बच्चों की, ऐसी ही होती है। जैसे मैंने क्या है, एक रेक्टेंगल बनाया है, ठीक है, <clears throat> दिखाई दे रहा है आपको? कोई दूसरा कलर, हम्म, तो ये मैंने हाँ एक स्क्वायर नहीं, एक रेक्टेंगल बनाया। रेक्टेंगल की लेंथ हम यूनिट के हिसाब से ले, सेंटीमीटर एग्जैक्टली है क्या? एग्जैक्टली तो नहीं है, नाइन एम एम है, तो मैं इसको यूनिट लूँगा, कोई सेंटीमीटर मीटर नहीं ले रहा। One two three four five, ये फाइव यूनिट्स है, ठीक है, और ये वन टू थ्री, ये थ्री यूनिट्स है। डन। तो यहाँ पर जो एरिया है वो क्या होगा? एरिया क्या होता है? Length multiply breadth, five multiply three, fifteen square unit. Unit मैं फिर बता रहा हूँ आपको कि यूनिट मैंने इसलिए ली है कि कोई सेंटीमीटर मीटर एग्जैक्टली सेंटीमीटर में ये नहीं है तब करके, ओके, कि भाई मैं इसको सेंटीमीटर में मान लूँ, और नहीं तो क्या कर सकते हैं, इसको हम सेंटीमीटर ले लेते हैं, लेट कर लेंगे इसमें कि एग्जैक्टली नहीं है, तो अभी फ़िलहाल यूनिट लिया है। फिर अब इसका Perimeter क्या होगा? Perimeter होता है टू एल प्लस बी, यानी लेंथ और ब्रेथ को दोनों को प्लस कर दो और फिर उसका डबल कर दो। Two five plus three eight, eight into two sixteen square unit. Okay, अब नेक्स्ट जो केस है, हम इसका, इसकी शेप थोड़ी सी बदलेंगे, जैसे कि फाइव यूनिट वन, यहाँ से फोर यूनिट ले रहा हूँ मैं, ठीक है, और यहाँ मैंने समझ पाए आप मैंने क्या किया? मैंने जो ये वाला एरिया है ये वाला नहीं लिया, मतलब मुझे करना क्या था, ऐसे करना था, राइट। और ऐसा करने की वजह से जो ये वाला पार्ट है ये तो एग्जैक्टली यहाँ पर है, इसका Perimeter तो सेम ही रहा। हम्म, ये यहाँ पे फिट आ जाएगा, ये वाला यहाँ पे, तो Perimeter इसका सेम ही है। वाह, मतलब Perimeter, अ, यहाँ पर सेम रह रहा है और जो एरिया है वो कम हो गया, ये केस आ गया है ना। तो इसके लिए फिर क्या करेंगे, इसको मैं यहाँ पे मिला देता हूँ और ये वाला मैंने फ्लूट लगा दी, ठीक है। तो जो ये वाला पार्ट बना है अभी इसके अंदर क्या हुआ, एरिया है वो एक यूनिट कम हो गया, पहले वाली यूनिट से एक यूनिट कम हो गया। 15 था पहले, माइनस वन, फोर्टीन स्क्वायर यूनिट आया इसका, डन। और जो Perimeter है वो देखो, यहाँ पर ये 5 है, यहाँ पर 3 है, फिर अगेन 5, ये 1 है, ये 1, ये 1, ये 1 और ये 1, राइट। तो 5 3 8 5 13 14 15 16 17 18, 18 आया है। Perimeter कितना आ गया, 18 यूनिट। मैंने यहाँ स्क्वायर लिखा क्या, सॉरी, 18 यूनिट आया। देखा आपने, यहाँ पर 16 था, यहाँ पर 18 आ गया, लेकिन <clears throat> यहाँ Perimeter तो बढ़ रहा है 16 से 18, लेकिन एरिया जो है वो 15 से 14 हो गया, एक यूनिट कम। इसी तरीके से इसको और भी ज़्यादा करें तो और फ़र्क पड़ेगा। जैसे 5 यूनिट लेते हैं यहाँ पर, यहाँ से 1 2 3 4 5 यहाँ तक लेना है, ठीक है। और इसके केस में मैं पीछे और ले जाता हूँ, मैंने और अंदर की तरफ कर दिया। अब इसका जो एरिया है वो दो बॉक्स कम हो जाएगा, one two three four five, five यहाँ तक आएगा। कंपैरिजन से भी पता लग जाता है कहीं ना कोई कोई कमी रह गई है, है ना। ओके, तो यहाँ देखिए इस फिगर के अंदर जो आपको नज़र आ रहा है ये वाला एरिया है और इस एरिया के अंदर ये वाला जो है माइनस हो गया। तो एरिया कितना रहा यहाँ पर हम काउंट करके देखें तो, मतलब हमने ऊपर तो काउंट कर ही रखा है फिफ्टीन थे इसके अंदर, इसमें दो ये बॉक्स कम हुए हैं तो एरिया कितना हो गया फिफ्टीन माइनस टू, ऊपर वाले के हिसाब से थर्टीन स्क्वायर यूनिट। और जो Perimeter है, Perimeter ये फाइव है, one two three four five, ये थ्री, ये फाइव, ये वन, ये टू, ये वन टू वन। तो काउंट करके करें तो फाइव थ्री फाइव वन, फिर टू, फिर वन, फिर टू, फिर one, five three eight five thirteen one fourteen two sixteen one seventeen two nineteen one twenty. Again five three eight five thirteen one fourteen two sixteen one seventeen two nineteen one twenty, twenty units आया इसका। तो देखा आपने इस शेप के अंदर और इस शेप में, इस शेप में यहाँ पर जितना एरिया था उससे एक कम हुआ, फिर दो कम हुए, एरिया कम हो रहा है, लेकिन Perimeter यहाँ सिक्सटीन था, यहाँ एटीन और यहाँ ट्वेंटी, Perimeter बढ़ रहा है। तो ये केस वो वाला आ गया कि एरिया नहीं बढ़ रहा लेकिन Perimeter बढ़ रहा है। ये पार्ट हमारे लिए वैसे भी हो जाएगा उसके केस में जो हम इसका थर्ड पार्ट है ट्राई दीज का, ये वाला। Give two examples where the area does not increase when perimeter increases. दो एग्जाम्पल लिखने थे जहां पर एरिया बढ़ नहीं रहा लेकिन Perimeter बढ़ रहा है, तो ये वाला है Perimeter, दो एरिया तो नहीं बढ़ रहा, एरिया घट रहा है तो बढ़ तो नहीं रहा, ये वाली कंडीशन तो सेटिस्फाई हो रही है, लेकिन Perimeter जो है वो बढ़ रहा है। ओके, तो हमने ये वाला काम भी कर दिया और ये वाला भी, दोनों में काम आ जाएगा ये। You have seen that increase in perimeter does not mean that area will also increase. Hence we can say that Increase in perimeter does not mean that area, ओहो, area will also increase. Clear हो गया? Good, very good, you are brilliant, I know this. Second part, अब आपको दो एग्जांपल्स लिखने हैं। ओके, तो हमारा फर्स्ट और थर्ड ये दोनों एक टाइप से यहाँ पर इस ट्राइदीज में हो गया है। डन। अब है give two examples where the area increases as the perimeter increases. अब हमें दो एग्जाम्पल करने लेने हैं जहाँ पर एरिया बढ़ रहा है साथ ही साथ Perimeter भी बढ़ रहा है। दो एग्जाम्पल, तो एक एग्जाम्पल लेते हैं। तो इसके लिए हम एग्जाम्पल्स लेते हैं। एग्जाम्पल वन, एग्जाम्पल वन के अंदर हमने एक रेक्टेंगल लिया, ठीक है, ये एक रेक्टेंगल ले लिया अपनी तरफ से, अपनी मर्जी से। अब मैं इसको सेंटीमीटर मान लूँगा ताकि आपको लिखने में दिक्कत ना हो, यूनिट यूनिट बार बार। वन टू थ्री फोर मान लिया कि ये फोर सेंटीमीटर है, मान लिया, ठीक है, फोर सेंटीमीटर, और ये है टू सेंटीमीटर। तो इसके केस में हमारे पास है, आ, इन द रेक्टेंगल लेंथ आपके पास है फोर सेंटीमीटर और ब्रेथ है टू सेंटीमीटर। ओके, और फिर इसका एरिया क्या होगा? एरिया होगा लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, लेंथ है फोर, ब्रेथ है टू, फोर टू जार एट, एट स्क्वायर सेंटीमीटर, ये एरिया आया है। फिर हम निकालते हैं इसका Perimeter.
Perimeter का फार्मूला है टू एल प्लस बी, यानी लेंथ और ब्रेथ को प्लस करो, जो आए उसको टू से मल्टीप्लाई कर दो। लेंथ है फोर, ब्रेथ है two, two multiply four plus two six, twelve centimetre. याद रखना कि ये स्क्वायर सेंटीमीटर होती है, स्क्वायर लगता है क्योंकि एरिया है, और क्योंकि Perimeter एक लेंथ होती है इसलिए इसके लिए आप इस्तेमाल करेंगे सेंटीमीटर, या अगर मीटर दे रखी है यूनिट तो मीटर लेंगे, मिलीमीटर दे रखी है तो मिलीमीटर लोगे, स्क्वायर नहीं लगाओगे, पावर टू नहीं करोगे ना, S Q A R E square लिखोगे, S Q U A R E, ठीक है। तो ये था। अब इसका हमें क्या करना है, क्योंकि हमारे पास है increase in area, perimeter is also increases, वो केस हम ले रहे हैं कि अगर एरिया बढ़े तो उसका Perimeter भी बढ़े। तो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर एक एक सेंटीमीटर मैंने बढ़ा दिया। आप दो सेंटीमीटर बढ़ा सकते हो, तीन सेंटीमीटर बढ़ा सकते हो, मतलब एरिया बढ़ना चाहिए, लेंथ उसकी और ब्रेथ चाहे वो ही रहे, कोई दिक्कत नहीं है, लेंथ बढ़ जाए या फिर ब्रेथ बढ़ जाए सिर्फ, या दोनों ही बढ़ जाए, लेंथ भी बढ़ जाए ब्रेथ भी बढ़ जाए, ठीक है। तो one two three four five six, ये सिक्स सेंटीमीटर मैंने लेट कर लिया कि ये सिक्स सेंटीमीटर है। हालांकि ये एग्जैक्टली नहीं है जो मेरे पास डायमेंशन है, क्योंकि सेंटीमीटर में फ़र्क है। यहाँ पर सिक्स बन रहा है ना, देखो साढ़े पाँच सेंटीमीटर आ रहा है। तो आप तो अगर मान लिया नोटबुक में कर रहे हैं तो वहाँ पर तो कोई एग्जैक्टली माप करके नहीं देखते ना, वहाँ पे हमें आइडिया लेकर के लेट ही करते हैं। तो और ये टू सेंटीमीटर, तो इन द रेक्टेंगल लेंथ कितनी है सिक्स सेंटीमीटर, ब्रेथ कितनी है टू सेंटीमीटर, एरिया कितना आया, area is equal to length multiply breadth, length है सिक्स, ब्रेथ है टू, सिक्स मल्टीप्लाई टू, सिक्स टू जार ट्वेल्व स्क्वायर सेंटीमीटर। अब Perimeter की बारी, perimeter two L plus B, two length है सिक्स, ब्रेथ है टू, टू मल्टीप्लाई, मैंने गलत किया क्या? नहीं, very good, sixteen square centimetre. तो देखा आपने, एरिया इंक्रीजेस, फ्रॉम एरिया था इसका 8 square centimetre, 8 square centimetre to 8 से बन गया 12 स्क्वायर सेंटीमीटर। और Perimeter कितना बढ़ा? Perimeter increases from 12 centimetre to 16 centimetre. जब एरिया बढ़ा 8 से 12 तो Perimeter भी बढ़ गया 12 से 16। ये पहला एग्जाम्पल था जो हमने किया। Hence in this case with increase in area perimeter is also increases. या क्या केस था? ओ ओ <laughs> हम्म, Perimeter का ही केस है कि एरिया के साथ साथ Perimeter भी इंक्रीज हो रहा है, इज ऑल्सो इंक्रीजेस। ठीक है, ये एक एग्जांपल, ये चीज़ समझ में आ गई आपको। हम्म, अब दूसरा एग्जांपल लेके करते हैं इसको। और हाँ, अभी तक अगर आपने, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। कमेंट कीजिए कुछ कहना चाहते हैं, लाइक कर दीजिए, इससे मुझे भी एनर्जी मिलेगी। और <clears throat> खुश हो जाइए, खुश होकर के इसे अच्छे से समझिए और कीजिए। बेल आइकन बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। दूसरा केस ले रहे हैं हम, केस 2 या फिर एग्जाम्पल 2। हमने दूसरा एग्जाम्पल लेना है अभी। दूसरे एग्जाम्पल में हम क्या करेंगे, हमने ये लिया, इस बार हम एक इस टाइप से लिया और हमने पहले वाले केस में क्या बढ़ाया था, पहले वाले केस में हमने लेंथ बढ़ाई थी, राइट, ए बी सी डी। ये नीचे वाला गलती से हो गया, मैं इसको थोड़ा और डार्क कर देता हूँ। ठीक है, ये हमारे पास एक रेक्टेंगल है, तो यहाँ पर in rectangle A B C D, आप चाहे तो ऐसे भी कर सकते हैं नाम दे करके, length 1 2 3 4, 4 centimetre, breadth 1 2 3, थ्री सेंटीमीटर। तो एरिया कितना हुआ इसका, length multiply breadth, four multiply three, twelve centimetre square या स्क्वायर सेंटीमीटर, ठीक है। और perimeter two L plus B, two four plus three, two multiply seven, four plus three seven, fourteen centimetre, ठीक है। अब इसका हम, इसकी हम ब्रेथ है वो बढ़ाएंगे। पहले केस में हमने लेंथ बढ़ाई थी, बाकी तो आप लेंथ भी बढ़ा ही सकते हो। वहाँ आपने एक सेंटीमीटर बढ़ाई थी, एक ही बढ़ाई थी ना, दो सेंटीमीटर बढ़ाई थी, तो आप अब नेक्स्ट केस में एक सेंटीमीटर बढ़ा सकते हो, या फिर लेंथ और ब्रेथ दोनों बढ़ा करके कर सकते हो। चलिए दोनों करते हैं, लेंथ और ब्रेथ दोनों ही बढ़ा देते हैं। एक ये कर दी और तीन थी, मैं यहाँ चार ले रहा हूँ, मतलब एरिया बढ़ना चाहिए, ये बात है। अब पी क्यू आर एस, ठीक है। अब in rectangle P Q R S length है one two three four five six, six centimetre और ब्रेथ है one two three four, four centimetre. Area कितना हो जाएगा, length multiply breadth six multiply four, twenty four square centimetre. Okay, अब Perimeter, Perimeter होगा two L plus B, two length है हमारे पास सिक्स, ब्रेथ है four, two multiply ten, twenty centimetre, है ना। वेरी गुड। तो देखा आपने यहाँ पर जब एरिया बढ़ा ट्वेल्व से ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व से कितना हुआ, ट्वेंटी फोर हो गया। सही तो किया ना हमने, फोर मल्टीप्लाई थ्री ट्वेल्व और ये सिक्स मल्टीप्लाई फोर ट्वेंटी फोर, बिल्कुल राइट। और तो इसकी वजह से क्या हुआ, जो Perimeter है वो फोर्टीन से ट्वेंटी सेंटीमीटर आ गया। क्लियर है। तो आ, With increase in area from 12 to 24, perimeter also increases from 14 to 20 centimeter. Hence, हाँ, विद इंक्रीज इन एरिया, चलो ये हो गया ना इतना, बस ये आंसर कर देंगे कि एरिया बढ़ने के साथ साथ Perimeter भी इंक्रीज हो रहा है। तो ये दूसरा एग्जांपल हमने अच्छे से कर लिया। होप सो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। कोई दिक्कत है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, उसे सॉल्व करने की मैं पूरी कोशिश करूँगा। ओके स्टूडेंट्स, बाय। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई और ट्राई दी जाए इसके बाद नहीं है, क्योंकि मैंने इसके वीडियोज़ पहले ही बना दिए थे, लेकिन मैंने कभी सेवन्थ के बनाए, कभी एट्थ के बनाए, कभी प्लस वन के बनाए, कभी टेंथ के बनाए, है ना, इस तरीके से बनाता रहा। तो मैंने सारा अब ऑर्गेनाइज कर दिया है एक ही प्लेलिस्ट के अंदर। तो पहले मैंने ट्राई दीज नहीं किए थे, अब इस प्लेलिस्ट को पूरा करने के लिए 7th Class के मैथ को ये ट्राई दीज अभी मैं कर रहा हूँ, ठीक है। तो फिर अब नेक्स्ट हम ट्राई दीज 210 के ट्राई दीज के साथ मिलेंगे और इसे सॉल्व करेंगे। बाय।